हाई गाईज वल्कम बैक टो डेली इंग्लिश वीट मी वन्स अगेन तो फ्रेंड्स अगर अपी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथी वीडियो को लाइक और शेर करना बिल्कूल भी ना भूलिए तो चलिए स सारी चीज़े आप कहा लेके जा रहे हैं यहां पिर रमजे से हम पुष्टे ही कि हैं सारा सामान आप कहा लेके जा रहे हैं तो इसे बोलते हैं Where are you taking all this stuff? Stuff means salmon या crime ऐसे भी हम उसको बोल सकते हैं. Let's see next sentence. मैं बिमार हूँ. तो ऐसे बोलते हैं I am sick. I am sick. मैं बिमार हूँ. Next है मैं जल्दी सो गई थी. I went to bed early. Next है क्या आज बाहर चले? Do we go outside today? आज मैं लेट आऊंगी. I will be late today. या फिर आमें ऐसे भी बोल सकते हैं I will be coming home late today. Next है एक कप चाय बनाओ. Please make a cup of tea. घर आते हुए सब्जी ले आना. Bring some vegetables on your way back home. Bring some vegetables on your way back home. इस से इंटेंसे तुम कब जाना चाते हो? When do you want to go? When do you want to go? Next है मुझे इसका इस्तेमाल करना है. I need to use it. मुझे उसकी और कोई जरूरत नहीं है. I don't need it anymore. I don't need it anymore. Next है उसे मुझे दीजिए. Give it to me. Give it to me. Next sentence है. क्या आपको एतराज होगा अगर मैं आपका फोन इस्तेमाल करूँ? अगर आपको खिसी का फोन या मोबाइल उसकरना हो और आपको उसको सामने वाली की पर्मिशन लेनी हो तो in that situation we can ask Would you mind if I use your phone? Would you mind if I use your phone? Next sentence है. आपको एसा कपसे लगने लगा? When did it start to feel this way? When did it start to feel this way? और आज का मारा last sentence है. वह कैसी दिखती है? What does she look like? What does she look like? या फिर लड़का हो तो What does she look like? तो friends एत ही हमारे day to day life में यूज होने वाली कुछ sentences अगर आपको वीडियो पस्ते नाएगा ता प्लिस लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा ठैक्स पर वाचिंग